आज का हमारा स्पेशल विडियो अपडेट है। मालदा डिवीज़न से एक नई एक्सप्रेस ट्रेन का परिचालन किया गया है। इस नई एक्सप्रेस ट्रेन का परिचालन आपको फरवरी के महीने में देखने को मिलेगा। साथ ही इस वीडियो में हम बात करेंगे आखिर वो कौन सी ट्रेन होगी जिसका परिचालन रेलवे ने यात्रियों की भीड़ को देखते हुए किया है। तो चलिए यह लेटेस्ट विडियो अपडेट शुरू करते हैं। इस वीडियो को पूरा अवश्य देखें और हमारा चैनल को अभी तक आपने अगर SUBSCRIBE नहीं किया है तो SUBSCRIBE अवश्य कर दें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। मालदा डिवीज़न प्रशासन ने दानापुर के लिए मालदा से एक नई एक्सप्रेस स्पेशल ट्रेन चलाने का निर्णय लिया है। प्रशासन ने ट्रेन संख्या जीरो तीन चार सौ तिरासी और जीरो तीन चार सौ चौरासी एवं तेरह हज़ार चार सौ चौरासी और तेरह हज़ार चार सौ तिरासी स्पेशल ट्रेन का परिचालन सत्रह फरवरी से एवं इसका परिचालन जो शुरू होगा वो तीन फरवरी से होगा और इस ट्रेन में कुल अठारह ट्रिप परिचालन किया जाएगा। तो चलिए इसी के साथ जानते हैं आखिर यह ट्रेन मालदा से कितने बजे खुलेगी और इसका क्या होगा रूट मालदा से दानापुर जाने के लिए। इसका जो रूट होगा यह भागलपुर होकर जाएगा, यानी कि मालदा से भागलपुर और भागलपुर kiul होते हुए दानापुर तक का सफ़र तय करेगी, जिसमें कि मालदा से शाम सात बजकर दस मिनट पर इस ट्रेन का परिचालन को हरी झंडी मिलेगी पहली बार और भागलपुर इसका ग्यारह बजकर सत्ताईस मिनट पर टाइमिंग होगा, जो कि kiul jamalpur होते हुए दानापुर सुबह साढ़े पाँच बजे पहुंचेगी। यह एक एक्सप्रेस स्पेशल ट्रेन होगी। इसी तरह इसका डाउन में भी परिचालन आपको देखने को मिलेगा, जो कि चार फरवरी से बीस फरवरी तक इसका डाउन में परिचालन होगा और इस ट्रेन को दानापुर से सुबह साढ़े सात बजे रवाना किया जाएगा तथा kiul होते हुए jamalpur, भागलपुर और मालदा तक सफ़र तय होगा। यह एक एक्सप्रेस स्पेशल ट्रेन होगी जो कि भागलपुर kiul रेलखंड पर दौड़ेगी एवं दानापुर और मालदा डिवीज़न को जोड़ेगी। तो ये था आज का हमारा लेटेस्ट विडियो अपडेट। इसी तरह के और भी लेटेस्ट विडियो अपडेट पाने के लिए हमारा चैनल को बस SUBSCRIBE करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें।